मैं फटाफट से बता रहा हूँ, it's all about unitary method, ठीक है, less by more, more by less, ठीक है। तो एक छोटी सी ब्रिक है, ब्रिक, ठीक है, मैं आपको ये बताता हूँ, there is there is a brick, ये एक ईंट है, छोटी सी ईंट है, ठीक है। इस छोटी सी ईंट के जो डायमेंशंस हैं वो आपको दे रखे हैं, the dimensions of this brick, ठीक है। इस ईंट के डायमेंशंस कितने दिए हैं, 22, लेंथ 22 है, विड्थ 10 है और हाइट 7 है, ठीक है, ऑल आर इन सेंटीमीटर। तो इसका वॉल्यूम कितना जाएगा, वॉल्यूम ऑफ ब्रिक का, volume of brick will be nothing but, solve मत करना है इसे, सिर्फ ऐसे ही लिखना, 22 into ten into seven centimetre cube. अब आपसे क्या बोल रहा है, नाउ इन्हीं ईंटों से आपको एक वॉल कंस्ट्रक्ट करनी है, इसमें कितनी ईंटें लगेंगी ये पूछ रहा है। लेकिन जब आपने उसमें, क्योंकि you have applied cement sand also, तो सीमेंट और सैंड में ईंट थोड़ना है, तो अगर मैं टोटल वॉल्यूम देखूंगा, ठीक है, तो total volume of the wall will not be the total volume of the bricks, उसमें से कुछ सीमेंट का भी तो वॉल्यूम ऐड हो चुका है, तो उसको हटाना पड़ेगा हमें। तो वन बाई टेंथ है जो सीमेंट यूज हुआ है, तो वन बाई टेंथ हटाओगे तो nine by tenth will be the remaining, ठीक है। तो ये तो वॉल्यूम ऑफ ब्रिक है, ठीक है। अब आपको एक वॉल बनानी है, बड़ी सी वॉल, तो वॉल्यूम ऑफ वॉल कितनी हो जाएगी, वॉल्यूम ऑफ वॉल, ठीक है, छोटी ईंट का तो मैंने आपको वॉल्यूम बता दिया, वॉल्यूम ऑफ वॉल दिया है आपको 33 मीटर लॉन्ग। अब ये मीटर है, try to convert it into centimetre, ठीक है। एक मीटर में कितना सेंटीमीटर होता है, how many centimetres are there in 1 metre, tell me this, how many centimetres are there in 1 metre? एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? हाँ, 100 सेंटीमीटर, एक मीटर में होते हैं 100 सेंटीमीटर, एक मीटर इतना तो होता है। अब मैं कैसे बताऊं अभी आपको, छोटी सी स्क्रीन है, ठीक है, हाँ 100। सो वॉल्यूम तो मैं सभी को सेंटीमीटर में लूंगा, 33 मीटर को मैं 3300 सेंटीमीटर ले लिया, इंटू 3.5 को इंटू 100 करोगे तो दिस विल बी 350, ठीक है, और इंटू 40 सेंटीमीटर थिक तो है ही, तो ये इसका क्या आ जाएगा volume, unit should be same. लेकिन क्या है ये, क्या वॉल्यूम ब्रिक का है? नहीं, अगर आपको सिर्फ वॉल्यूम ऑफ ब्रिक्स निकालना है, अगर आपको निकालना है volume of only bricks, only bricks जो वॉल में लगी हुई है, so that will be nothing but nine tenth, क्योंकि वन बाई टेंथ तो सैंड यूज हो गया है, that will be nothing but nine tenth into, ये समझ में आ रहा है ना, वन बाई टेंथ। अगर फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे कहूँ कि, अ, आपके पास 10 रुपये हैं और 10 रुपये में से 2 रुपये आपको माइनस करने हैं, तो the answer will be 8। Directly आप 8 ले सकते हो, आप क्यों टेन माइनस टू कर रहे हो? उसी तरीके से अगर वन बाई टेन नहीं है तो one minus one by ten will going to give you nine by ten. So nine by ten into three three zero zero into three fifty into four forty centimetre cube, this will be the volume of bricks only, ठीक है। अब यूनिटरी मेथड लगा लो, ठीक है। अब तो ये less by more, more by less, तो अगर 22 इंटू टेन इंटू सेवन में कितनी ब्रिक्स आती हैं, एक ब्रिक आए, आएगी, ठीक है, अब मैं यूनिटरी मेथड लगा रहा हूँ, ध्यान से देखना जिन बच्चों को नहीं आ रहा है। तो nine upon ten into three three zero zero into three fifty into forty centimetre में कितनी ब्रिक्स आएंगी, मोर, ठीक है, more by less into individual value करोगे will get your answer, so simple, ठीक है। मोर का फॉर्मूला क्या होता है, more upon less into individual value, individual value, ठीक है। तो मोर क्या था, मोर था nine by ten into three three zero zero into, फिर क्या था, three three zero zero into three fifty into forty, three fifty into forty upon, upon में क्या है, अपॉन में twenty two ten seven, twenty two into ten into seven into individual value one brick. बस यही तो सॉल्व करना, you will get your answer, ठीक है। इसी को तो सॉल्व करना है बस। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो एक ज़ीरो से एक ज़ीरो काट लो, ठीक है, दिस विल बी सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, ठीक है, सेवन फिफ्टी हो जाएगा, दिस विल बी ट्वेंटी टू, तो इलेवन, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो पहले काट लेता हूँ, तो दिस विल बी इलेवन टू ज़ा, दिस विल बी इलेवन थ्री ज़ा, ठीक है, ओके। तो ये कितना आ जाएगा, ठीक है, ये ज़ीरो से ज़ीरो, ये थर्टी आ गया, टू और टू टू ज़ा, तो कितना आ गया, दिस विल बी nine into thirty into fifty into two into one, इतनी ब्रिक्स आ जाएंगी। तो नाइन थ्री ज़ा टू सेवेंटी, फिफ्टी टू ज़ा hundred bricks, so this will going to be twenty seven thousand bricks, ठीक है। बहुत ही आसान सवाल था।